हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? A very good morning to all of you. तो एक बार फिर से स्वागत करता हूँ मैं सागर बड़जात्या इस ब्यूटीफुल से प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला में। मिशन आईआईटी हमारा बैच चल रहा है और आज का जो लेक्चर है that is based upon the liquid solution और कुछ चार पाँच सवाल या तीन चार सवाल surface chemistry के भी हैं, उसी को हम लोग इसी लेक्चर में देख रहे होंगे। ठीक है, शुरू करते हैं बेटा बिना किसी टाइम वेस्ट किए। लिक्विड सॉल्यूशंस हमारा पहला है और बेटा अगर मैं सॉल्यूशंस की बात करूँ तो आपको ये फिर से एक ईजियर साइड में चैप्टर दिख रहा होगा। इस पर बेस्ड जितने भी क्वेश्चंस आज तक आए हैं उसमें अगर मैं इंपॉर्टेंस लेवल देखूँ तो सबसे ज़्यादा होती है वेंट हॉफ फैक्टर की। उसको जरूर अच्छे से कर लेना क्योंकि वेंट हॉफ फैक्टर जब आप करते हो तो कहीं ना कहीं आपके चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज उसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं। तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हो गया और वेंट हॉफ फैक्टर हो गया, यही दो मुख्य टॉपिक हैं इस चैप्टर सॉल्यूशंस के। क्वेश्चन पढ़ते हैं और फटाफट इसका सॉल्यूशन समझने की कोशिश करते हैं। हालाँकि इसमें आपको ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, आप चाहोगे मतलब क्वेश्चन पढ़ने के बाद समझने के बाद पॉज करके खुद से भी सॉल्व कर सकते हो, आसान है। Liquids A and B form an ideal solution over the entire range of composition. Ideal solutions कौन से होते हैं? Ideal solutions are those which follows the Raoult's law over the entire range of uh, composition, temperature, pressure. Ideal solutions में और क्या रहता है? Delta H equal to zero, delta V mix equal to zero. Intermolecular forces of interaction सब लिक्विड के, सॉल्यूट के, सॉल्वेंट के, सॉल्यूशन के बराबर होते हैं, वेपर प्रेशर भी सब बराबर होता है। ये होता है आइडियल सॉल्यूशन। ठीक है, एट टेम्परेचर टी इक्विमोलर, मतलब दोनों के मोल्स बराबर हैं, ओके, कंपोजिशन बराबर है। Equimolar binary solution of liquid A and B has a vapour pressure 45 torr. तो बेटा हम लोगों को कुछ इस प्रकार से ची, चीजें गिवन है कि एक टेम्परेचर टी है और उसमें अगर मान लो एक्स ए और एक्स बी की वैल्यू हम पता करना चाहें तो वो हमारे पास 0.5 है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है कि बेटा हम लोग उसको इक्वी मोलर मानकर चल रहे हैं। और यहाँ पर जो टोटल वेपर प्रेशर आएगा that is 45 torr. At the same temperature a new solution, इसी टेम्परेचर पे अब एक नया सॉल्यूशन तैयार किया गया है।
टेम्परेचर कांस्टेंट है और एक नया सोल्यूशन तैयार किया गया A and B having mole fraction X A and X B. अब की जो मोल फ्रैक्शन एक्स ए और एक्स बी है उसकी कोई वैल्यू नहीं दी है कि वो इक्वल है या अनइक्वल है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसी X A upon X B का रेशियो चाहिए न्यू सोल्यूशन के लिए, ठीक है ना। ये हमारा ओल्ड सोल्यूशन की इंफॉर्मेशन है, ये बेटा हमारे न्यू सोल्यूशन की इंफॉर्मेशन है। और बेटा इसका जो वेपर प्रेशर दिया है ना टोटल, वो दिया है 22.5 टॉर, टॉर टॉर दोनों जगह है, तो ये कोई दिक्कत की बात नहीं है। नीचे एक और चीज लिखी है, given that the vapour pressure of pure liquid A is 20 torr at temperature T. तो जिस जिस बच्चे को जरूरत है वो पी नॉट ए की वैल्यू 20 टॉर ले सकते हैं, पी नॉट ए की वैल्यू 20 टॉर ले सकते हैं। अगर वक्त, अगर कहीं पे जरूरत पड़े तो उसको ले लेना। अब करना क्या चाहिए, देखो आइडियल सोल्यूशन के लिए हम इक्वेशन जानते हैं, राउल्ट्स लॉ के लिए सिंपल सा फॉर्मूला है P equal to P A plus P B, जहां पे पी ए होता है P not A X A और पी बी होता है पी नॉट बी एक्स बी। इसको यहां से अगर हम सॉल्व करके पी बी की वैल्यू या vapour pressure of pure liquid है पी नॉट बी की वैल्यू अगर निकाल लें और उस पी नॉट बी की वैल्यू को यहां रख दें, हमारा मामला सेटल हो जाएगा। देखो क्या कहना चाहता हूं, यहीं पे कर देता हूं यार, है P is equal to P naught A X A plus P naught B X B. Total pressure की वैल्यू 45 दी हुई है, पी नॉट ए की वैल्यू 20 दी हुई है, एक्स ए को हम 0.5 लेकर चल रहे हैं इक्विमोलर, पी नॉट बी हमको नहीं पता है लेकिन एक्स बी 0.5 है क्योंकि इक्विमोलर है। ये 20.5 कितना हो गया, 10 हो गया, 10 इधर आ जाएगा तो 35 हो गया, 35 is equal to P naught B into 0.5। ये 7 जाएगा और ये पॉइंट में है तो पी नॉट बी की वैल्यू 70 आ जाएगी। अब इस पी नॉट बी की वैल्यू का इस्तेमाल करेंगे, फिर से ये फॉर्मूला लगाएंगे, अब, अब न्यू सॉल्यूशन के लिए लगाएंगे। P is equal to P naught A, P naught A X A plus P naught B X B. ये जो टोटल प्रेशर है यहाँ पर 22.5 दिया है, पहले 45 था ओल्ड सॉल्यूशन के लिए, ये न्यू सॉल्यूशन है जिसके लिए 22.5 है। पी नॉट ए फिर से 20 ले लेंगे क्योंकि देखो पी नॉट ए क्या है, ये है vapour pressure of pure liquid A at temperature T, और दोनों ही सॉल्यूशन एट टेम्परेचर टी पे बनाए जा रहे हैं, तो पी नॉट ए की वैल्यू यहाँ पे लिए और यहाँ के लिए सेम रहेगी। एक्स ए की वैल्यू क्या है, एक्स ए की वैल्यू, एक्स ए की वैल्यू तो नहीं पता ना, यही तो निकालना है, X A upon X B, ठीक है भाई, प्लस पी नॉट बी, अच्छा पी नॉट बी भी वही रहेगा, क्या है 70 है, सेवेंटी। और अब अगर हम यहाँ एक्स भी लिख देंगे तो हम फंस सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक ही इक्वेशन है और दो अननोन्स हैं, तो या तो दो इक्वेशंस मिल रही हो तो, तो हम साइमल्टेनियसली सॉल्व करने की कोशिश करें। तो अक्सर बच्चा यहाँ पे फंस सकता है, अटक सकता है। क्या तुम भी यहीं पे फंस रहे हो? अगर तुमने वीडियो को पॉज करके सवाल लगाने की कोशिश करी तो क्या तुम भी फंस रहे हो? तो बेटा थोड़ा सा जुगाड़ लगाओ। आप जानते हो कि sum of mole fraction is equal to one, तो यहां पर हम क्या इसको वन माइनस एक्स से नहीं लिख सकते? और फिर क्या, फिर तुम्हारी सिर्फ और सिर्फ जितनी स्ट्रॉन्ग कैलकुलेशन होगी उतना तुम्हें फायदा मिलने वाला है, क्योंकि सत्तर इधर जाएगा, सत्तर में से 22.5 चला गया, यानी कि एकदम 47.5 यहां पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे माइनस माइनस को हटा दो क्योंकि इधर भी माइनस होगा, माइनस माइनस कट जाएगा, पचास एक्स ए। यहाँ से एक्स ए की वैल्यू आएगी करीबन 0.95 और एक्स बी की वैल्यू क्या हो गई, बट ऑब्वियस की बात है 0.05। और हमको चूंकि सवाल में कह रहा है हमको X A upon X B चाहिए, तो 0.95 अपॉन 0.05, पॉइंट पॉइंट कट गया, 19 आंसर आ रहा है। बोलिए बच्चों, क्या कहीं कोई दिक्कत है या आपको लग रहा हो तो बेटा एक बार ऐसा करना, वीडियो को पॉज करना, वीडियो को पॉज करके तसल्ली से एक बार इस क्वेश्चन को खुद से देख लेने का, चीजें आपको बेहतर तरीके से समझ में आ रही हैं कि नहीं। और बेटा ये क्वेश्चन ऐसा भी नहीं कि बहुत पुराना हो, ये jee advanced 2018 का सवाल है, खूबसूरत सा सवाल था, वहां पर अटकने की चांसेस थे बच्चों के। पर खैर नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। jee advanced 2016 का ये सवाल है बेटा, और 2016, 17, 18 में बेसिकली एडवांस क्या काफी खूबसूरत सवाल पूछता था, है ना, आसान नहीं होता था। चलो भाई नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। The mole fraction of a solute in a solution is this. क्या गिवन है? Mole fraction of solute is equal to 0.1। इसका ये मतलब हो गया कि अगर सॉल्वेंट की बात करूं तो वो हो जाएगा 0.9, क्योंकि sum of mole fraction is equal to 1। At 298 Kelvin, molarity of this solution is same as its molality. Molarity और मोलैलिटी इक्वल दिया हुआ है क्वेश्चन में, जो जो कहता जा रहा है वो मैं लिखता जा रहा हूं। कह रहा है density of this solution ये याद रखना, जब भी डेंसिटी वाले क्वेश्चन आते हैं तो ये जरूर देख लेना कि वो सॉल्यूट की दी है, सॉल्वेंट की दी है कि सॉल्यूशन की दी है, ठीक है। इस पे काफी बच्चा धोखा खा जाता है। तो density of solution is equal to 2 gram per centimetre cube. Next कह रहा था ratio of the molecular weights of solute and solvent is, again a simple calculation based question है, आप इसको थोड़ा सा तिगड़मबाजी लगेगी, तो आपको चूंकि रेशियो चाहिए तो इन दोनों को डिवाइड करो। Mole fraction of solute upon mole fraction of solvent का फॉर्मूला क्या होगा? Number of moles of solute upon total number of moles, और मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट का क्या होगा? Number of moles of solvent upon total number of moles. तो टोटल नंबर ऑफ मोल्स दोनों तरफ से कट जाएंगे, तो यहां पर क्या बचेगा? Number of moles of solute ऊपर की तरफ बचेगा, यहाँ पे number of moles of solvent नीचे की तरफ ये बचेगा। क्योंकि इन दोनों की वैल्यूज 0.1 अपॉन 0.9 दी हुई हैं, यानी कि ये बेटा 1 अपॉन 9 आ गया, ये अपॉन 1 अपॉन 9 आ गया। अब इसका कुछ फायदा है क्या? बिल्कुल फायदा ही फायदा है। Number of moles of solute को लिखो तो क्या लिखोगे? Weight of solute upon molecular weight of solute, ये वेट ऑफ सॉल्वेंट अपॉन में मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्वेंट, जो कि किसके बराबर आ रहा है? 1 अपॉन 9 के बराबर आ रहा है। हमें molecular weight of solute upon molecular weight of solvent चाहिए, molecular weight of solute upon molecular weight of solvent चाहिए, जबकि वेट ऑफ सॉल्यूट और वेट ऑफ सॉल्वेंट हमें नहीं मालूम है। अब चूंकि ये नहीं मालूम है तो ये जो इंफॉर्मेशन गिवन है इससे हम कुछ ना कुछ तो निचोड़ेंगे यार। बोल तो मानते कि नहीं मानते? ये जो इंफॉर्मेशन है ये फर्जी की नहीं दी हुई है। मोलैरिटी अगर मोलैलिटी के बराबर है तो उसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब होता है कि N moles of solute is dissolved in 1 liter of solution, या हम ये भी कह सकते हैं 1000 ml of solution. Molarity की डेफिनेशन लिख दी और कुछ नहीं लिखा है। और ये किसके बराबर है? मोलैलिटी के। मोलैलिटी में क्या है? N moles of solute is dissolved in hundred sorry 1 kg of solvent, या अगर ग्राम में मान लो चाहिए हो तो 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। ऐसा मैंने क्यों लिखा है? क्योंकि इससे ना मुझे मास ऑफ सॉल्वेंट मिल गया। ये कहाँ गया भाई? ये ये देखो, मास ऑफ सॉल्वेंट 1 केजी ले लो या 1000 ग्राम ले लो।
अब हमको मास ऑफ सॉल्यूशन भी मिल जाएगा या मास ऑफ सॉल्यूट भी मिल जाएगा। कैसे मिलेगा? देखो डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दी है, density of solution is equal to mass of solution upon volume of solution. Density of solution is equal to 2, mass of solution हमें नहीं पता है, कहीं से कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, upon volume of solution 1 litre या 1000 एम एल लेना पड़ेगा। तो यहां से मास ऑफ सॉल्यूशन कितना आ गया, यूनिट्स का ध्यान रखना बेटा, यहीं पे छोटी छोटी बातें होती हैं तो हम लोग को दिक्कत देती हैं। मास ऑफ सॉल्यूशन 2000 ग्राम है, मास ऑफ सॉल्वेंट 1000 ग्राम है, तो मास ऑफ सॉल्यूट कितना हो गया 1000, है ना। तो मास ऑफ सॉल्यूट भी कितना है 1000 ग्राम। ओ तेरी यार, ये तो बड़ा इजी हो गया। अब 1000 से 1000 ग्राम कट गया। Mass of molecular weight of solute upon molecular weight of solvent, इसको जरा उल्टा कर देना रेशियो को, वन अपॉन नाइन की जगह नाइन अपॉन वन कर देना, तो यही हमारा आंसर है 9। बोल भाई आया कि नहीं आया? आराम से तसल्ली से, मैं एकदम कोपचे में हो जाता हूँ, वीडियो को पॉज करके चीजों को समझ लो। आया कि नहीं आया? हो गया एनालाइज, कर लिया बात अपने मन से अपने दिमाग से, समझ में आ गई है सारी चीजें। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखा जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन jee advanced 2014 का है। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, जरा बेटा मेरी बात को समझना सुनना। A compound H two X with molar weight, एक एच टू एक्स कंपाउंड है जिसका मॉलिक्यूलर वेट 80 ग्राम है, ठीक है, is dissolved in a solvent having a density this. बेटा यहां पर सॉल्वेंट की डेंसिटी दी हुई है, ये है यहां पर बेटा बहुत खूबसूरत सा मोड़, क्योंकि यूजुअली जो डेंसिटी वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दी होती है, लेकिन यहाँ पे डेंसिटी ऑफ सॉल्वेंट दी है। Assuming no change in the volume, this is the important line again, no change in volume upon dissolution. जब आप उन दोनों को मिला रहे हो तो वॉल्यूम में कोई चेंज नहीं आ रहा है, आप एज्यूम करो नहीं है चेंज। मोलैलिटी निकालनी है और 3.2 मोलर सोल्यूशन दिया है, आपको स्मॉल एम निकालना है। अब देखो मोलैलिटी निकालनी है, मोलैलिटी दिया है, डेंसिटी दिया है, तो सबसे बड़ी गलती जो बच्चा करता है वो भी बता देता हूं। Molality is equal to 1000 molarity upon 1000 density minus molarity into molecular weight of solute. ये बच्चा निकाल के आंसर निकाल देगा, जबकि वो भूल जाता है कि यहां से आंसर गलत आएगा।
क्यों? क्योंकि ये सॉल्यूशन की होती है। आपको किसकी दी हुई है? सॉल्वेंट की। यदि सॉल्यूशन की दी होती तो आप फॉर्मूला लगा देते, बढ़िया तरीके से आंसर आ जाता। लेकिन अब नहीं दी है तो चुपचाप बेसिक मेथड है आपका कि मोलैरिटी का, मोलैलिटी का फॉर्मूला लिखो, जो कि होता है number of moles of solute upon mass of solvent in KG. ठीक है, बस खत्म हो गया खेल। क्यों? क्योंकि आपको 3.2 मोलर दिया है। 3.2 मोलर का मतलब ये होता है 3.2 moles of solute is dissolved in 1 litre of solution. तो मेरे बच्चों यहां पे number of moles of solute 3.2 हो गए। यदि आपको मास ऑफ सॉल्वेंट निकालना है तो आपको देखना पड़ेगा कि मास ऑफ सॉल्वेंट आप कैसे निकालेंगे। डेंसिटी ऑफ सॉल्वेंट दिया हुआ है तो भाई क्या करें, यहां पर नो चेंज इन वॉल्यूम है तो इसका यह मतलब है कि जो सॉल्वेंट, मतलब जो बीकर के अंदर जो सॉल्वेंट पड़ा था उसकी जो वॉल्यूम है वही वॉल्यूम सॉल्यूशन की है। इस लाइन से तो यही समझ में आ रहा है। तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन जो कि 1 लीटर है या 1000 एमएल है, यही मेरे सॉल्वेंट की हो गई बेटा। अब दो चीजें सॉल्वेंट की पता है तो density is equal to mass upon volume कर दिया। डेंसिटी है हमारी 0.4 ग्राम पर एमएल और वॉल्यूम कितनी है 1000 ML, and this is equal to mass of solvent. तो एमएल से एमएल कट गया, ये आ गया हमारा 400 ग्राम। यहां पर आ जाओ, केजी में चाहिए, ऊपर 1000, दो कटा दो कटा, एक और कटा, फोर एट जा थर्टी टू। इंटीजर टाइप क्वेश्चन था, 8 इसका आंसर है। काफी प्यारा सा और खूबसूरत सा क्वेश्चन है। एक बार तुम भी, एक बार तुम भी वीडियो को पॉज करके देख लो कैसे किया हमने इसको, और तुम करते तो कैसे करते। It's time to move on to the next question. Next question है बेटा jee advanced 2020 का ये सवाल है। पर सवाल को देखकर घबराना नहीं है, डराना नहीं है, क्योंकि ये सवाल बहुत फिर से एक आसान लेवल पे जा रहा है। क्वेश्चन कह रहा है liquid A and B form ideal solution. फिर से वही पहले क्वेश्चन वाली बात हो गई कि Raoult's law, ideal solution, P equal to P A plus P B. ये पढ़कर ही समझ में आ गया। आगे देखते हैं क्या कह रहा है। Two such solutions with 0.25 and 0.50 mole fraction of A. Two such solutions. देखो दो सॉल्यूशन बनाए जा रहे हैं। फर्स्ट सॉल्यूशन सेकंड सॉल्यूशन, और उनके बारे में कुछ इंफॉर्मेशन है। इसके लिए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए 0.25 है, तो बेटा इसके लिए मोल फ्रैक्शन ऑफ ए 0.5 है। बेटा अगर एक का मोल फ्रैक्शन पता है तो दूसरे का मोल फ्रैक्शन निकालना आसान होता है, क्योंकि मोल फ्रैक्शन का समेशन इक्वल टू 1 है, तो ये हो जाएगा 0.75 और इसका मोल फ्रैक्शन हो जाएगा 0.5। Have the total vapour pressure of 0.3 and 0.4 bar, यानी कि टोटल प्रेशर यहां पर इसका अगर 0.3 है तो इसका 0.4 bar respectively. What is the vapour pressure of pure liquid B? हे भगवान, पी नॉट बी पूछ रहा है, पी नॉट ए भी नहीं पता है। दो इक्वेशंस हमको सामने सामने दिख रही हैं बनती हुई, साइमल्टेनियसली सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। करो करो करो। P is equal to P naught A plus X A plus P naught B X B. दोनों सॉल्यूशंस के लिए लगाएंगे। पहले सॉल्यूशन के लिए 0.3 है, पी नॉट ए पता नहीं है और एक्स ए है हमारा 0.25, पी नॉट बी पता नहीं है, एक्स बी है हमारा 0.75। फिर ये 0.4 के लिए पी नॉट ए 0.5 और पी नॉट बी 0.5। इनको अगर काटना है तो पहली रिएक्शन को, ये दो इक्वेशंस है ना, पहली इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा 0.6 is equal to 0.5 P naught A plus 1.5 P naught B. 0.4 is equal to 0.5 P naught A plus 0.5 P naught B. Simultaneously solve करने का ये कटा, 0.2 is equal to P naught B. यही चाहिए था क्या? लो खत्म, आंसर है। <laughs> ये क्या था भाई? एक होता है इजी, एक होता है महान इजी, एक होता है हदी इजी। पी नॉट ए का अगर पूछ रहा होता तो 0.6 निकाल लेते, वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करना है, 0.6 आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, jee advanced 2019 का ये सवाल है बेटा। क्वेश्चन पढ़ते ही दिमाग में आपके पिक्चराइजेशन होने लगेगा, क्योंकि कोई भी ये भी कठिन सवाल नहीं है। कह रहा है the mole fraction of urea in, अच्छा ऐसा नहीं है कि सर टफेस्ट आपको लाने नहीं थे इसलिए आप ये ले आए, भाई जितने थे सारे ले आए हैं, ऐसा नहीं है कुछ छोड़ा नहीं। आप इतने सारे लेक्चर्स तो देख ही रहे हो, चाहे वो थर्मोडायनेमिक्स हो, चाहे वो एटॉमिक स्ट्रक्चर हो, आसान हो, मीडियम हो, टफ हो, सारे क्वेश्चन हमने अपनी तरफ से कोशिश करी है कि आज सब बच्चों को करा दिए जाएं। क्यों भाई, मानते हो कि नहीं मानते हो? हैं The mole fraction of urea in an aqueous urea solution containing 900 gram of water. यहाँ पे मास ऑफ वाटर 900 ग्राम है, तो यहाँ से number of moles of water आ जाएगा। अरे निकाल के रख लेते हैं, क्या पता जरूरत पड़ जाए। एटीन फाइव ज़ा fifty. Okay, the mole fraction of urea, mole fraction of urea 0.05 दिया है। If the density of the solution, density of solution 1.2 gram per centimeter cube दी है, the molarity of the urea solution is, molarity अगर निकालनी है तो number of moles of solute जो कि बेसिकली यूरिया ही है अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। अब वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन जो है ना वो आप आराम से निकाल सकते हो क्योंकि डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दी है। पहले number of moles of solute निकालो, तो mole fraction of urea is equal to number of moles of urea upon number of moles of urea plus number of moles of water, क्योंकि यूरिया सॉल्यूशन के लिए यहाँ पे यूरिया और पानी ही लिया गया है और कुछ लिया नहीं है। Mole fraction of urea is 0.05, number of moles of urea हमें पता नहीं है और मोल फ्रैक्शन ऑफ पानी है 50। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करें, number of moles of urea 2.63 आएगा। आप कैलकुलेट करके देख लो, मैं कर चुका हूं। बोलो, आप आराम से तसल्ली से कर लेना। इसके बाद हमारा नेक्स्ट मकसद क्या है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन को निकालना। तो volume of solution, density is equal to mass upon volume, तो ये हो जाएगा mass of solution upon density of solution. Mass of solution कैसे निकालेंगे? सॉल्यूट का पता है, सॉल्वेंट का पता है, सॉल्वेंट का तो 900 ग्राम है, सॉल्यूट का कैसे निकालेंगे? तो देखो mass of solute is equal to moles of solute. Moles कितने हैं, कितने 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 कितने, 0.05, और मोलर मास है 60। इसे जरा कैलकुलेट कर लो, 0.05 मल्टीप्लाई बाय 60। अरे नहीं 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 नहीं, ये तो मोल फ्रैक्शन ऑफ यूरिया है। राम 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 राम, गलती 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 गलती, ये है 2.63 मल्टीप्लाई बाय 60 है ना। इसको भाई कैलकुलेटर से कैलकुलेट करेंगे तो आ रहा है 157.8 ग्राम। क्लियर। अब मास ऑफ सॉल्यूशन कैसे निकलेगा? सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट, यही ना होगा कि और कुछ तकरीबन लगा रहे हो, यही होगा ना। हाँ, तो मास ऑफ सॉल्यूशन सॉल्यूट का कितना है 157.8, सॉल्वेंट का क्वेश्चन में गिवन है 900 ग्राम, तो ये हो जाएगा 1057.8। और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे, डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन रखोगे, तो यहाँ से आपको वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन आराम से मिल जाएगी। ये कितना आ गया, एक nine hundred plus one fifty seven point eight, density of solution 1.2 given है, ये आएगा मिलीलीटर या सेंटीमीटर क्यूब में। ये कितना आ रहा है? Eight eight one point five M L. अब two point six three eight eight one point five ऊपर की तरफ थाउजेंड, ये आ रहा है two point six three into thousand upon eight eight one point five, it comes out to be two point nine eight. अब अगर इंटीजर टाइप है इसको राउंड ऑफ कर सकते हैं, थ्री इज द आंसर। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई परेशानी आए, तुम्हें लगे कुछ ठीक नहीं हालात, ओ मैं हूं ना, कोई हो जो ऐसा ओ भाई वापस आओ। jee advanced 2017 का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन देख के डरने का नहीं है, क्योंकि इस तरीके का ग्राफ आप लोग जीवन में पहले पढ़ चुके हैं। ये ग्राफ होता है किसका, आइए क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है? For a solution form by mixing liquid L and M, L और एम को मिलाया जा रहा है, ठीक है, okay. The vapour pressure of L, L plotted against the mole fraction of M in a solution is given below. XL XM are the mole fraction of L and M, ठीक है। अब आपको स्टेटमेंट्स बताने हैं ए बी सी डी। ये बेटा मोर देन बता दूं मैं आपको, more than one correct answer कैसे करना है, पहले हम लोग यहाँ पे चीजों को सॉर्ट आउट कर लेते हैं कि अगर ये एक्सएम है, एक्सएम की वैल्यू इधर स्टार्टिंग में वन है तो एक्सएल की वैल्यू जीरो होगी, क्योंकि एल और एम से मिलकर सॉल्यूशन बन रहा है। ये क्वेश्चन में लिखा था एल और एम, ठीक है। यहां पे अगर एक्सएम की वैल्यू जीरो है तो ये एक्सएल की वैल्यू वन होगी। देखा जाए तो एल जीरो से एल वन जा रहा है, तो अगर मोल फ्रैक्शन किसका बढ़ रहा है, यहां से यहां जाने पे मोल फ्रैक्शन एक्सएल का बढ़ रहा है और एक्सएम का घट रहा है। अगर मोल फ्रैक्शन एक्सएल का बढ़ रहा है तो राउल्ट्स लॉ के हिसाब से partial pressure is directly proportional to mole fraction. तो ये जो लाइन है ये पार्शियल प्रेशर है किसका, एल का।
पार्शियल प्रेशर किसका है? एल का। और ये जो पॉइंट Z होगा ये क्या होगा? पी नॉट एल। और पी नॉट एल में सिर्फ एल का ही कंपोनेंट है, एम का कंपोनेंट नहीं होता है, क्योंकि this is the partial vapour pressure at pure state, solution में नहीं, प्योर स्टेट। तो प्योर स्टेट वाला हमेशा नॉट पे होता है। क्योंकि ये हमारा एक्सपेक्टेड कर्व था, लेकिन एक्चुअल कर्व ये आया है, तो यहां से हम ये भी समझ में आ रहा है कि ये पॉजिटिव डेविएशन का कर्व है। Non ideal solution showing positive deviations from the Raoult's law. क्योंकि ये positive deviation from Raoult's law है, तो इसका डेल्टा एच मिक्स पॉजिटिव होगा, इसका डेल्टा वी मिक्स पॉजिटिव रहेगा। इसमें जो फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शन होते हैं, forces of interaction between L L और एम एम, वो ज्यादा होते हैं कंपेरेटिवली एल एम, क्योंकि फोर्सेस ऑफ इंटरेक्शन अगर कम होंगे तभी एस्केपिंग टेंडेंसी ज्यादा होगी और वेपर प्रेशर ज्यादा होगा। ये हम प्रेशर की बात कर रहे हैं। Because the vapor pressure depends upon the escaping tendency of the particles present at the surface, and the escaping tendency depends upon the intermolecular forces of interactions present between solute and solvent particles. तो यदि सॉल्यूट सॉल्वेंट मिलाकर जो तुम सॉल्यूशन बना रहे हो, अगर उनके बीच में इंटरेक्शंस कम होंगे तभी ना तो वो जल्दी उड़ेगा, तो जल्दी उड़ेगा यानी कि वेपर प्रेशर ज्यादा होगा, इसलिए पॉजिटिव डेविएशन आएगा। आओ जरा देख लें क्या कह रहा है। कह रहा था point Z represents the vapour pressure of pure liquid M. हमने क्या बताया, it is a pure liquid L. ये काटो। The point Z represents vapour pressure of pure liquid L, very good. And Raoult's law is obeyed when XL tends to 1. XL tends to 1, हाँ वो कह रहा है कि ये P not L है और यहां पे उसका जो कोऑर्डिनेट है वो XL equal to 1 है। ये बात बिल्कुल सत्य वचन है। The point Z represent the vapour pressure of liquid, अरे यार ये है ही नहीं ना, ये प्योर लिक्विड M के लिए है ही नहीं, प्योर लिक्विड M के लिए है ही नहीं, it is for pure liquid L। सीधी बात खत्म। तो ए और सी तो गलत ही हो गए। Attractive intermolecular interactions between LL in pure liquid and MN in pure liquid are stronger than, ये बात वही जो लिखी है मैंने, FLL और FMM स्ट्रॉन्गर होंगे as compare to FLM, तभी वेपर प्रेशर उसका सॉल्यूशन के पार्टिकल्स का ज्यादा अच्छा होगा और तभी वो पॉजिटिव डेविएशन दिखलाएगा।
ठीक है, यानी कि ये पॉइंट भी सही है। तो इस क्वेश्चन के लिए तसल्ली से देख लो, आंसर ए और सी गलत है, या ये कह लो बी एंड डी एकदम सरासर सही आंसर है। देख लिया, समझ में आ गया, बातें क्लियर हो रही हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं बेटा और आगे बढ़ते हैं। ओहो, ये तरीके के जो क्वेश्चन है थोड़े से बच्चे के मन में ओवर कॉन्फिडेंस लाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि देखने में बड़ा आसान है लेकिन एटम बम की तरह रिएक्ट कर सकता है। इसके लिए मैं तुम्हें कहूंगा कि एनसीईआरटी के जितने भी positive, negative, ideal, non ideal solutions के जो भी फॉर्मूले वो है, फॉर्मूले कह रहा हूं, एग्जाम्पल्स हैं, एक बार प्लीज उसे देख लो। वहां पे चीजें सॉल्व करना आसान रहेंगी। More than one correct answer है। पॉजिटिव डेविएशन इनमें से कौन शो करता है आपको मार्क करना है। देखो पॉजिटिव डेविएशन शो करने की ये जो बात थी अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में समझाई है, याद रखना है कि दो चीजों को मिलाने पर इंटरेक्शंस कमजोर होने चाहिए कंपेरेटिवली जब वो अपने प्योर स्टेट में थे। बस इस बात का ध्यान रखना है, यही छोटी सी ट्रिक है। अब CCl4 और मिथेनॉल का जो मिक्सचर है, अब मिथेनॉल जब वो प्योरली मिथेनॉल रहा होगा तो उसके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग रही होगी कि नहीं रही होगी? CH3OH, CH3OH रही होगी, बोलो। और फिर जब बीच में तुमने CCl4 डाल दिया होगा तो ये दोनों टूट गए होंगे, पॉजिटिव डेविएशन आया कि नहीं आया? भाई इंटरेक्टिव फोर्सेस अगर तुम कम कर पा रहे हो, इंटरेक्टिव फोर्सेस अगर कम हो गए सॉल्यूशन में तो उस सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर भी बढ़ गया, और यदि उसका वेपर प्रेशर बढ़ गया तो यही तो पॉजिटिव डेविएशन होता है। तो ये पॉजिटिव डेविएशन है। CS2 and acetone, बेटा this is the brand ambassador example for the positive deviation. अब एसीटोन भले ही उसमें तुम कह लो वीक डायपोल डायपोल इंटरेक्शंस होते हैं या लंदन डिस्पर्जन फोर्सेस होते हैं, CS2 में भी वीक लंदन डिस्पर्जन फोर्सेस होते हैं, लेकिन जब दोनों को मिला देंगे तब तो कहीं के नहीं रहेंगे ना, उनके बीच में किसी प्रकार का कोई इंटरेक्शन नहीं होगा, तो ये भी पॉजिटिव डेविएशन है। बेंजीन एंड टोलिन, ये नॉन आइडियल सोल्यूशन ही नहीं है। हमको पहले ये देखना है कि पॉजिटिव डेविएशन कौन दिखलाता है, positive deviation non ideal solution दिखलाते हैं। जब अगर आपका एक होमोलूप का जब फर्क आता है ना, जैसे अगर मैं कहूं हेक्सेन और हेप्टेन तो ये आइडियल होते हैं, ऑक्टेन नोनेन ये आइडियल होते हैं, बेंजीन टोलिन CH2 का डिफरेंस है तो ये आइडियल सॉल्यूशन है यार, ये तो बिल्कुल लीग से आउट है। फिनॉल एंड एनिलीन, फिनॉल में बेंजीन के ऊपर OH है, एनिलीन में बेंजीन के ऊपर NH2 है, तो तुम्हें नहीं लगता एक का H और दूसरे का O या एक का N दूसरे का H, ये आपस में जब मिलेंगे एक बीकर में आकर तो कहीं ना कहीं हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिखाएंगे। हम कहते हैं उस हाइड्रोजन बॉन्डिंग का एक्सटेंट कम ही क्यों ना हो, लेकिन दिखलाएंगे, जरूर दिखलाएंगे। इसकी वजह से हम कह सकते हैं कि यार ये नेगेटिव डेविएशन शो करेगा।
करेक्ट आंसर ए बी है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। एडवांस 2013 का ये सवाल है, कह रहा है कि benzene and naphthalene form an ideal solution at room temperature, for this the correct statements are. तो देखो, अगर एक सिस्टम है और सिस्टम आइडियल सोल्यूशन है, यदि वो सोल्यूशन बना रहा है तो हमेशा याद रखना कि वो स्पॉन्टेनियस होगा, क्योंकि डेल्टा जी जब नेगेटिव होता है तो वो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कहलाती है, यानी कि प्रोसेस फीजिबल है, यानी कि प्रोसेस पॉसिबल है। अब प्रोसेस तुम्हारा, अब वो सॉल्यूशन तुम्हारा आइडियल हो, नॉन आइडियल हो, पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो, इट हार्डली मैटर, सबके लिए डेल्टा जी तो नेगेटिव होएगा ही होएगा, क्योंकि डेल्टा जी का नेगेटिव होना यह दर्शाता है कि प्रोसेस फीजिबल है, और प्रोसेस अगर फीजिबल है तो डेल्टा जी हमेशा नेगेटिव है। Delta G is equal to delta H minus T delta S होता है। आइडियल सोल्यूशन के लिए डेल्टा एच जीरो होता है, जीरो। अब तुम चाहते हो कि अगर ये नेगेटिव रहे तो डेल्टा एस की वैल्यू क्या रहेगी, पॉजिटिव की नेगेटिव? देखो डेल्टा एस अगर पॉजिटिव लोगे तो पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव होगा और डेल्टा जी नेगेटिव आएगा, यानी कि अच्छी बात है। लेकिन अगर तुम डेल्टा एस गलती से नेगेटिव ले लिए, भले तुम छोटा लो, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव होगा और डेल्टा जी की वैल्यू भी पॉजिटिव हो जाएगी, जो कि मुमकिन नहीं है, जो कि पॉसिबल नहीं है, जो कि गलत बात है। इसलिए डेल्टा जी को नेगेटिव बनाने के लिए डेल्टा एस को पॉजिटिव होना पड़ेगा। तो डेल्टा जी इज पॉजिटिव गलत है। डेल्टा एस सिस्टम का, जिसमें आइडियल सोल्यूशन हम लेकर चल रहे हैं उसको सिस्टम मान रहे हैं, तो डेल्टा एस सिस्टम का पॉजिटिव होता है, हाँ होता है। सराउंडिंग से हमको फिलहाल यहाँ पे कोई लेना देना नहीं है। Delta H equal to zero, हाँ होता है। यहाँ पे डेल्टा जी नेगेटिव होता तो इसको भी टिक कर देते। फिलहाल यहाँ पर जो एडवांस 2013 का सवाल है उसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो बीडी है। बीडी मतलब वो नहीं, बीडी मतलब ऑप्शन बीडी। क्या बोलती पब्लिक। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बेटा jee advanced 2017 का। इस क्वेश्चन को आराम से पढ़ लो क्या कह रहा है, क्यों, क्योंकि क्वेश्चन के ग्राफ्स यहां पर दिए हैं। ये आपको करेक्ट ऑप्शन मार्क करना है ए बी सी डी को देखकर। अच्छा, मैं आपकी एक नॉलेज देखना चाहता हूं। आप लोगों ने डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट पढ़ा है? सबने पढ़ा है? डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट के कर्व्स क्या पढ़ते हो? ये सॉल्यूट हो, सॉल्वेंट होता है, टेम्परेचर के साथ साथ डिक्रीज करता है और फिर अचानक से आइस बन जाती है। फिर ये सॉल्यूशन का होता है, सॉल्वेंट और ये सॉल्यूशन, ये टी नॉट एफ, ये टी एफ। यही पढ़ते हो कुछ? यही पढ़ते हो ना? जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हो वेपर प्रेशर बढ़ता है, जैसे जैसे आप टेम्परेचर घटाते हो वेपर प्रेशर घटता है, और घटते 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 वो आइस बन जाता है, और जब वो आइस बन जाता है तो उसका वेपर प्रेशर एकदम डिक्रीज होता है। चलो अब यहां आओ। Pure water freezes at 273 Kelvin and 1 bar. The addition of 34.5 gram of ethanol to 500 gram of water changes the freezing point of the solution. Use the freezing point depression constant अच्छा, molar depression constant 2 kelvin KG per mole है, के एफ। तो आपको सही प्लॉट बताना है। इससे पहले ऐसा करो, delta T F is equal to, सुनो सुनो मेरी बात सुनो, delta T F is equal to K F into M लगाओ। क्यों कह रहा हूं अभी बताता हूं। के एफ की वैल्यू क्वेश्चन में 2 दी है, मोलैलिटी क्या है, mass of solute 34.5, molar mass of solute देखो C two H five O H है, तो बारह दूनी चौबीस प्लस छः प्लस सोलह, ये हो गया, अरे यार नहीं है ना, चौबीस तैतीस चालीस छियालीस। फिर मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है, 500 ग्राम ऑफ वाटर है। अब डेल्टा टी एफ की जगह तुम क्या रखोगे, T naught F minus T F. कह रहा है it freezes at 273 kelvin. 273 kelvin की जगह, अच्छा ये कर्व केल्विन में ही है ना, ठीक है, तो 273 माइनस टी एफ, यहां से बेटा तुम सॉल्व कर लेना, टी एफ की वैल्यू 270 आएगी, हम तो निकाल चुके हैं, तुम निकाल लेना, कैलकुलेट कर लो। यहां से जब तुम वैल्यू निकालोगे तो 270 आएगी, ठीक है, 270 आएगी। इससे क्या पता चलता है, इससे ये पता चलता है कि जो डिप्रेशन हो रहा है वो 273 से 270 का ही हो रहा है, 270 से 271 का नहीं हो रहा है, 273 से 271 का नहीं हो रहा है, 273 से 270 का हाँ हो रहा है। यानी कि आंसर ए और सी में से होना चाहिए। ए इसलिए नहीं होगा क्योंकि वो ये कह रहा है कि टेम्परेचर घटेगा तो वेपर प्रेशर बढ़ेगा। क्या ऐसा होता है क्या? ये प्लॉट ही गलत है, यही प्लॉट सही है। देखो ये सॉल्वेंट का ऊपर है, सॉल्यूशन का नीचे है, और फिर वो एक आइस एकदम स्ट्रेट लाइन आ जाती है। ये थोड़ा सा कर्व ही दिखलाया, जबकि ये स्ट्रेट पॉइंट है, ठीक है। तो ये कर्व एकदम सही है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर सी है। तो बस इतनी छोटी सी बात बतानी थी। अब वो 270 निकालना इसलिए जरूरी था क्योंकि इससे मिलता जुलता कर्व ये भी है, ये भी वही बात कर रहा है, लेकिन ये जो टीएफ है इसका, जो टीएफ है वो 271 है। तो तुमको टीएफ निकालना इसलिए जरूरी था कि यार वो 270 आ रहा है कि 271 आ रहा है, तभी ना तो बात कर पाओगे ढंग से। बोलो क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन का सोल्यूशन समझ में आ गया? ना आया हो तो वीडियो को एक बार फिर से टक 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 टुक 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 करो, मतलब रिवाइंड करो और फिर से देखो कौन सा लाइव चल रहा है, रिकॉर्डिंग चल रही है, 10 बार चीजों को समझ सकते हो तुम।
तो बेटा आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए सॉल्व करते हैं हम लोग प्रॉब्लम को। ओके, वैसे अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है एडवांस 2023 का लेटेस्ट क्वेश्चन है, आइए सॉल्व करते हैं इसको फटाक से। ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है यार, देखना। 50 ml of 0.2 molal urea solution जिसकी डेंसिटी दी है, ये डेंसिटी किसकी हुई? यूरिया सॉल्यूशन की हुई। तो अब डेंसिटी पता है, मोलैलिटी पता है, अब इसको मिक्स किया जा रहा है 250 ml of solution containing 0.06 gram of urea. तो दो सॉल्यूशंस को मिक्स किया जा रहा है, यानी कि मिक्सिंग ऑफ सॉल्यूशन का केस है, यानी कि M one V one plus M two V two equal to M three V three दिमाग में आ जाना चाहिए एक कोने में। यूज होगा कि नहीं होगा वो बाद में की बात है। नेक्स्ट कह रहा है both the solution were prepared in the same solvent, the osmotic pressure of the resulting solution at 300 Kelvin. तो जब बात आती है ऑस्मोटिक प्रेशर की, तो osmotic pressure is equal to C R T है। यहां पर जो मोलर कंसंट्रेशन होगा वो एम थ्री होगा बेसिकली, यानी कि रिजल्टिंग मोलैरिटी, क्योंकि दो सॉल्यूशंस को हम लोग आपस में मिक्स कर रहे हैं। Assume delta H mix equal to zero, delta V mix equal to zero, यानी कि वो आइडियल के लिए बात कर रहा है। आर यानी कि जो गैस कांस्टेंट है वो 62 लीटर टॉर पर केल्विन लेंगे। तो आर की वैल्यू हमें क्या लेनी है, इस पे हमको कोई भी दिमाग नहीं लगाना है, सीधा सीधा बासठ रख देंगे। टेम्परेचर हमारा 300 केल्विन है, तो ये है 62, ये है टेम्परेचर। तो मुद्दा कहां पर आकर फंस रहा है, एम थ्री पर। तो एम थ्री के लिए एम वन वी वन और एम टू वी टू पता होना चाहिए। यहां से लेकर यहां तक एम वन आ जाएगा। तो देखो मोलैरिटी निकालनी है, मोलैलिटी पता है, डेंसिटी पता है, तो ये फॉर्मूला लगा सकते हैं अब, जो भी इससे पहले बताया था, molality is equal to thousand molarity upon thousand density minus molarity into molecular weight of solute. सारी वैल्यूज पुट करो, ये 0.2 है, ये 1000 कैपिटल एम है, ये 1000 डेंसिटी हो गया 1.012 माइनस मोलैरिटी पता नहीं, molecular weight of solute, urea का यूरिया का यूरिया का होता है 60। I will take the help of calculator और इसको हम सॉल्व करेंगे। सॉल्व करो फटाफट, तुम लोग भी भाई पेन वेन उठा लिया करो, ऐसा मुंह ना ताका करो, है ना, क्योंकि देखो वो सब इंसान, वो सब बच्चे हारते हैं जो ऐसे करके सिर्फ देखते रहते हैं 1.5x और 1.75x में। तो मैंने इसके लिए एक छोटा सा एक लाइन बनाई है, एक गाना बनाया है।
तू तेरा अस्त्र है, तू ही तेरा शस्त्र है, ये गाना सुना है, है ना? तू ही तेरा अस्त्र है, तू ही तेरा शस्त्र है, पेन उठा कॉपी उठा, ताना ना ना रे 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 ना। तो बेटा इसमें मोलैरिटी जो है 0.2 आएगी और ये है बेटा M1 की वैल्यू। यहां से हम V1 क्वेश्चन में ही दिया हुआ है 50 ml। M2 कैसे निकलेगा? Molarity of solution 2, number of moles of solute upon volume of solution, ये है 0.06 ग्राम, ये हो गए number of moles of solute into volume of volume of solution 250 gram. चलो काटो, ये ऊपर दो जीरो और आ गए, एक दो तीन, एक दो तीन, छः से छः गया तो नीचे बच रहा है वन अपॉन टू फिफ्टी। क्या बोलती पब्लिक? यही है। अब क्या करेंगे हम, अब हम इक्वेशन लगाएंगे मिक्सिंग की, M one V one plus M two V two is equal to M three V three. भाई यहां से ये आ जाएगा four into ten to the power minus three, ठीक है। एम वन कितना है? जीरो पॉइंट टू, ये मिलीलीटर में ही रहने तो पचास M L, plus M two कितना है? Four into ten to the power minus three, और वी टू को टू फिफ्टी एम एल ही रहने दो। एम थ्री पता नहीं, और वी थ्री हो जाएगा टू फिफ्टी प्लस फिफ्टी, यही तो होता है ना वी थ्री की वैल्यू, यानी कि तीन सौ एम एल। अब zero point two into fifty कितना हो गया? इजी कैलकुलेशन है ना, इसलिए कैलकुलेटर का जरूरत नहीं पड़ रहा है। मैं ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं कैलकुलेशन में कितना फास्ट हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। <laughs> तो यहां पर बच जाएगा टेन, समझ रहे हो? <laughs> प्लस फोर इंटू टू फिफ्टी एक हजार, और एक हजार को टेन माइनस थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो वन ही बचा, तीन सौ एम थ्री। एम थ्री की वैल्यू यहां से आ गई ग्यारह अपॉन तीन सौ, तीन सौ से तीन सौ काटो, ग्यारह इंटू बासठ होता है सिक्स एटी टू बार है, यही तो चाहिए था, है ना। ऑस्मोटिक प्रेशर, बार नहीं सॉरी टॉर कह लो, टॉर में था।
साढ़े तौर पुराने। ये आंसर है बेटा। बोलो बेटा, चीजें समझी कि नहीं समझे? तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं है इस क्वेश्चन में? दिखाओ, देखो और बताओ। तो एडवांस 2023 का ये जो सवाल है, लग रहा होगा कि यार बड़ा मुश्किल आ रहा होगा, लेकिन बहुत इजी था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। एडवांस का 2022 का ये सवाल है बेटा। An aqueous solution is prepared by dissolving an ionic salt in 1.8 kg of water. इस लाइन से हमें एक चीज समझ में आती है कि अगर हमने सॉल्यूट का नेचर आयनिक लिया है तो इसका क्या मतलब है। सॉल्यूट अगर तुम्हारा आयनिक है तो वो जाकर कहीं ना कहीं डिसोसिएट होगा, और ये चीज क्वेश्चन में लिखी भी है। The salt remains 90% dissociated. अब आयनिक सॉल्यूट अगर डिसोसिएट हो रहा है और उसका अल्फा 0.9 है, 90% मतलब 0.9 है, तो मतलब हमको वेंट हॉफ फैक्टर आई को कंसीडर करना पड़ेगा। चाहे हम कोई भी फॉर्मूला यूज करें, कोई भी चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इस क्वेश्चन में यूज करेंगे, आई का मल्टीप्लिकेशन जरूर होगा। ये बात समझ में आ गई। The vapour pressure of the solution is this, यानी कि यहां पर हमको पीएस दिया हुआ है 59.724 mm। Vapour pressure of the water is this, यानी कि प्योर सॉल्वेंट का 60 दिया हुआ है। और number of ions present per formula unit of the ionic salt is, यानी कि देखो जो आयनिक सॉल्ट है या जो भी सॉल्यूट है, जैसे अगर मान लो यहां पर मैं कहता AgCl है, तो AgCl टूट रहा है Ag plus plus Cl minus में, तो इस AgCl आयनिक सॉल्ट में टोटल कितने आयंस हैं? दो हैं। तो वो ये पूछ रहा है कि अगर हमने जो आयनिक सॉल्ट लिया है उसका हमने फॉर्मूला तो बताया नहीं है, तो तुम मुझे बताओ उसमें कितने आयंस प्रस्तुत होंगे। यानी कि वो ये जानना चाहता है कि एन की वैल्यू क्या है। एन की वैल्यू निकालने के लिए आपको दिख रहा है सामने सामने कि RLVP relative lowering of vapour pressure का कॉन्सेप्ट ही यूज करना है। P naught minus P S upon P naught is equal to mole fraction of solute. Mole fraction of solute के लिए अपने पास सब कुछ है कि नहीं? सॉल्यूट अपने पास क्या है? आयनिक सॉल्ट है, ठीक है। उसके नंबर ऑफ मोल्स हम लोगों को मालूम है कि नहीं, एक बार चेक कर लो। और, और क्या चाहिए हमें? 1.8 केजी ऑफ वाटर है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखो बेटा, number of moles of water कैसे निकालोगे? 1.8 केजी का मतलब है पहले तो 1000 से मल्टीप्लाई करो, क्योंकि नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला होता है given mass in grams upon molecular mass. 18 से 18 कटा, number of moles of water आ गए 100।
और देखो भाई कुछ कर सकते हैं क्या अपन लोग, कुछ तो गड़बड़ है। अपने को अगर ये पता करना है कि number of moles of solute क्या है, तो वो कैसे पता लगाया जा सकता है? कुछ इस क्वेश्चन में हिडन इंफॉर्मेशन है कि हम पता लगा लें। फटाफट बताओ बेटा कमेंट बॉक्स में, हैं, फटाफट बताओ। An aqueous solution is prepared by dissolving, यार ये क्वेश्चन बड़ा मिसिंग करते हैं, 0.1 mole of ionic salt, 0.1 mole ये मिसिंग है, क्वेश्चन में लिखा है, ठीक है ना। तो number of moles of ionic salt 0.1 है तो मोल फ्रैक्शन आराम से आ गया। Mole fraction of solute is equal to 0.1 upon 0.1 plus 100, यानी कि 0.1 अपॉन 100.1। पी नॉट, पी नॉट है 60 minus 59.724 upon 60 is equal to mole fraction of solute is 0.1 upon 100.1। इसको इससे माइनस करो तो ये आएगा 0.276 अपॉन 60। और जैसा कि मैंने कहा था कि आपको इस चीज़ से मल्टीप्लाई करना है यार, वेंट ऑफ फैक्टर आई, क्योंकि आई नहीं मालूम है, तो I is equal to क्या हो जाएगा, 100.1 ऊपर की तरफ मल्टीप्लाई करो, 0.1 नीचे की तरफ मल्टीप्लाई करो। एक बार जरा इसे देखना, ये नीचे आ जाएगा 6 और ये 0.1 इधर आ जाएगा। आई की वैल्यू जरा कैलकुलेटर से कैलकुलेट करने को माँगता है। 0.276 मल्टीप्लाई बाय 100.1 अपॉन 6, ये आ रहा है 4.6। इसका क्या बेनिफिट है बेटा, डिसोसिएशन का केस है। डिसोसिएशन केस के लिए सीधा सीधा फॉर्मूला याद रखो, alpha is equal to I minus one upon N minus one. ये सबसे बढ़िया शॉर्ट ट्रिक बता रहा हूं मैं। जब भी डिसोसिएशन का केस आए, वेंट ऑफ फैक्टर इन्वॉल्व हो, alpha is equal to I minus one upon N minus one. N क्या होता है, टोटल नंबर ऑफ आयंस जिसमें वो टूट रहा है। जैसे AgCl 2 में टूट रहा है तो एन की वैल्यू 2 होगी, लेकिन यहां पे तो एन पता ही नहीं है ना कितना है। तो अल्फा है 0.9, आई क्या है 4.6 माइनस 1 यानी कि 3.6, एन माइनस 1, यहां से एन की वैल्यू आ जाएगी 5, और यही हम लोगों को पता करना था।
बोलो बच्चों, बात क्लियर है? देखो 2022 का सवाल है और 2023 का भी सवाल अभी किया है। हमें नहीं लगता कि इसमें आप लोगों को बहुत ज्यादा कुछ प्रॉब्लम दिख रही होगी, इजी है बहुत। तो कॉन्फिडेंस आ रहा होगा, मतलब बच्चों को एक डर लग रहा होता है कि इस समय कि एडवांस का पेपर है सर, आयोनिक और थर्मोडायनेमिक्स, यानी कि सर फिजिकल chemistry में बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। तो आपको क्या लग रहा है PYQs देखकर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि आप लोगों ने तीन चार चैप्टर्स, चार पांच चैप्टर्स कर लिए हैं, अब आपको कैसा लग रहा है? क्या आप कॉन्फिडेंस फील कर पा रहे हैं? क्या आपको लग रहा है कि हाँ यार फिजिकल chemistry भी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिससे हम जो डर रहे थे वो इतना भयभीत होने की बात नहीं है। हाँ एक दो चैप्टर आएंगे, एक दो क्वेश्चन आएंगे जो दिमाग चकरा देंगे, तो मत छूना, मत देखना, आगे बढ़ जाना। मतलब पहले छूना देखना, लगे कि यार वेरी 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 टफ है तो छोड़ देना उसको, फिर क्या कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एडवांस 2015 का बेटा सवाल है। The if the freezing point of a 0.01 molal aqueous solution of a cobalt, oh my god, इस तरीके का क्वेश्चन बहुत बेहतरीन होता है जिसमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का भी इस्तेमाल किया गया है और आपका सॉल्यूशन का वेंट हॉफ फैक्टर का भी इस्तेमाल किया गया है। तो 0.01 mole aqueous solution of cobalt 3 chloride ammonium complex which behave as a strong electrolyte, strong electrolyte है यानी कि 100% डिसोसिएशन है। इस 0.0558 डिग्री सेल्सियस, ये क्या है? Freezing point of solution, TF is equal to minus zero point zero double five eight degree Celsius. The number of chloride ions in the coordination sphere, यानी कि बेटा फॉर्मूला पता होना चाहिए। कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, जल्दी जल्दी, I am very excited because ये सवाल बहुत प्यारा होता है यार, क्योंकि यहां पर हम लोग लगाएंगे पहले delta TF is equal to I into K F into M. I निकालने का बेटा पहले डेल्टा टीएफ होता है T naught F minus T F, I पता नहीं, के एफ क्वेश्चन में कह रहा है 1.86 ले लो, और मोलैलिटी क्वेश्चन में 0.01 दी है, टी नॉट एफ 0 रहता है माइनस 0.0558, तो 0.0558 आ गया अपॉन 1.86 इंटू 0.01, ये आई है, तो आई की वैल्यू क्या आ गई? फटाफट calculator calculator calculator, cut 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 cut.
आई की वैल्यू थ्री आ गई, क्योंकि हंड्रेड परसेंट डिसोसिएटेड है तो जो आई की वैल्यू होती है वही एन की वैल्यू होती है स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए। यहां पे वो फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, alpha is equal to I minus one upon N minus one, no no no. तो अगर टोटल तीन आयंस हैं और कोबाल्ट अगर थ्री है तो बेटा याद रखना कोबाल्ट अगर तीन है तो कोऑर्डिनेशन नंबर हमेशा उसका सिक्स होता है, यानी कि पांच अमोनिया अंदर है, एक क्लोरीन बाहर है, एक क्लोरीन अंदर है और दो क्लोरीन बाहर है। तभी जब इसको तोड़ोगे तो एक आयन इसका और दो आयन इसका टोटल मिलेंगे बेटा तीन आयन, और तीन आयन का ही हमें वजूद दिखाना था। अब वो कह रहा था, वो कह रहा था number of chloride ions in the coordination sphere. Coordination sphere के अंदर एक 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 है, एक है, एक है, और ये टूटेगा किसमें? दिस और दिस, यानी कि I equal to three आ रहा है ना, यानी कि तीन आयंस में टूटेगा। ये बात समझो, अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट यहां पर लिखा है यानी कि हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन है, यानी कि जो वेंट ऑफ फैक्टर है वही इज इक्वल टू होगा total number of ions dissociated. I equal to three यानी कि एन इक्वल टू थ्री, और एन इक्वल टू थ्री तभी आप बना सकते हैं कोबाल्ट अमोनिया क्लोराइड कॉम्प्लेक्स से कि आपको यहाँ पे एन एच थ्री पांच एज्यूम करने पड़ेंगे, जबकि यहां क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा है। देखो मेरी बात समझो, कोबाल्ट अगर थ्री है ना तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स पढ़ते हुए आपको टीचर पढ़ाते हैं ये चीज कि यार थ्री डी सीरीज में यूजुअली जब थ्री प्लस का ऑक्सीडेशन स्टेट आता है तो वो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होता है। अब अमोनिया क्लोराइड और कोबाल्ट का कॉम्प्लेक्स अगर बनाना है जिसमें अगर कोऑर्डिनेशन नंबर अगर तुम्हारा सिक्स है तो तुम्हें कितने क्लोरीन और कितने अमोनिया लेने पड़ेंगे? तुम क्या ऐसा सोच सकते हो कि तीन क्लोरीन अंदर लिख दे और अमोनिया बाहर लिख दे? देखो अमोनिया तो बाहर आ ही नहीं सकता, न्यूट्रल लिगेंड होता है, तो अमोनिया तो अंदर ही रखने पड़ेंगे। ठीक है, बची बात क्लोराइड्स की, तो चूंकि कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है तो क्लोराइड तुम तीन से ज्यादा ले भी नहीं सकते कि तुम सोचो कि सर ये तो चीटिंग है, आपने क्लोराइड यहां पे तीन क्यों लिए हैं टोटल, चार ले लेते, पांच ले लेते, दो ले लेते। नहीं भैया, कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट इस पूरे कॉम्प्लेक्स के लिए बताओ, ये जीरो होता है, minus one minus two equal to zero, X equal to plus three, cobalt को प्लस थ्री भी तो लाना है, तो क्लोराइड हम तीन से ज्यादा ले भी नहीं सकते ना तीन से कम ले सकते हैं। तो ये तो फिक्स हो गया कि यार एक जो कॉम्प्लेक्स है उस कॉम्प्लेक्स में कोबाल्ट के साथ जो क्लोराइड्स हैं वो तीन हैं, और कितने क्लोराइड्स अंदर होंगे कितने क्लोराइड्स बाहर होंगे, इसके लिए आपके पास एमोनिया है। अब एमोनिया चार है, पांच है, छह है, दो है, तीन है, ये कैसे पता चला? ये हमें ऐसे पता चला कि अगर कोबाल्ट को प्लस थ्री में लाना है जो कि है, तो कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स ही होता है। अब कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स बनाने के लिए हम क्या करेंगे सर? कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स बनाने के लिए हम ये तो करेंगे नहीं कि यहां पर एन एच थ्री थ्री ले लो और सी एल थ्री थ्री ले लो। सर देखिए कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स हो गया, नहीं ठीक है, ठीक है माना हो गया, ठीक है माना हो गया, लेकिन ये भी तो प्रूफ करना है ना I इक्वल टू थ्री है, यानी कि जो आयंस टोटल मिल रहे हैं डिसोसिएट होने के बाद, मेरी बात समझो, बहुत प्यारा क्वेश्चन है यार ये। ये देखो, ये टोटल आयंस जो तुमको मिल रहे हैं टू प्लस वन थ्री मिल रहे हैं, तो ये कब होगा मुमकिन? ये तभी मुमकिन होगा ना कि इन तीन क्लोरीन में से दो क्लोरीन बाहर हो, दो क्लोरीन बाहर हो और एक क्लोरीन अंदर हो। तो फिर जब ऐसा करोगे तो फिर तुम्हारा जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो गड़बड़ा जाएगा, तीन और एक चार हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो बेटा इसको पांच करना पड़ेगा। अब पांच और एक छह हो गए कोऑर्डिनेशन नंबर, और दो सी एल बाहर हैं, और अब तुम्हारा आंसर समाप्त है। तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर का मतलब होता है कॉम्प्लेक्स, यानी कि स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर कितने क्लोराइड आयंस हैं? सिर्फ वन है। और टोटल क्लोराइड आयंस कितने हैं? तीन हैं। दो कहां है? आयनाइजेशन स्फीयर में। ये बाहर वाला हिस्से को आयनाइजेशन स्फीयर कहते हैं। एकदम चुम्मा क्वेश्चन है, एकदम रॉपचिक क्वेश्चन है। इस तरीके के क्वेश्चन की संभावनाएं मैं दोबारा लगा सकता हूं। It is can be a future year question, या ये कह लो दो हज़ार चौबीस आने वाले पेपर में फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। jee advanced 2014 का ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, आइए जरा देखते हैं बेटा। M X two dissociates, M X two dissociates into M two plus and X minus. भाई यहां से अगर हम बैलेंसिंग करते हैं तो टू एक्स माइनस आएगा। In an aqueous solution with the degree of dissociation alpha is equal to zero point five, यानी कि कंप्लीट डिसोसिएशन नहीं है। अल्फा की वैल्यू 0.5 है और ये टोटल तीन आयंस में टूट रहा है तो एन की वैल्यू भी थ्री है। The ratio of the observed depression of freezing point of the aqueous solution to the value of depression of freezing point in the absence of ionic dissociation is. हे भगवान, कितना बड़ा बेवकूफ बनाया जा रहा है, कितना बड़ा स्कैम हो रहा है तुम्हारे साथ। ये सीधा सीधा ये भी पूछ सकते थे कि यार हमें आई की वैल्यू बताओ, क्योंकि वेंट हॉफ फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है? Observed colligative property upon calculated colligative property. और उन्होंने उस चीज को डिफाइन करके लिख दिया है तो तुम कंफ्यूज आ जाओगे। अब तो भाई बात खत्म ही हो गई, क्योंकि डिसोसिएशन केस के लिए मैंने एक शॉर्ट ट्रिक अभी पीछे बताई है। Alpha is equal to I minus one upon N minus one. Alpha की वैल्यू जीरो पॉइंट फाइव है, आई की वैल्यू हमें निकालनी है, एन की वैल्यू थ्री है तो थ्री माइनस वन टू हो गया।
तो आई की वैल्यू टू हो गई। ये आपका आंसर है बेटा, ध्यान से देख लो, समझ लो, ना आए तो बताओ। और इसके बाद आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन स्टेम, अरे मतलब एक पैराग्राफ क्वेश्चन है और इस पर बेस्ड एक या दो क्वेश्चन है। पहले मैं चाह रहा हूं कि इस क्वेश्चन में साइड हो रहा हूं, इस क्वेश्चन को आराम से पढ़ के तुम इस पर जो भी इंफॉर्मेशन निचोड़ पा रहे हो उसको अपनी कॉपी में लिख लो। क्या पढ़ा, क्या समझ में आया और क्या क्या नोट डाउन किया है ये बताओ पहले। वैल्यूज नोट कर लिए हैं, गिवन दैट लिख लिया है। अब देखो तुमसे पूछ क्या रहा है, वैल्यू ऑफ एक्स इज, और दूसरा क्वेश्चन है वैल्यू ऑफ मॉड वाई इज। तो पहले ये पता करो कि गिवन दैट क्या क्या है, ठीक है। The boiling point of a water in a 0.1 molal silver nitrate. एक चीज हमको यहां पर दी है 0.1 मोलल सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन, जिसको हम सॉल्यूशन ए मान रहे हैं, और इसी का boiling point x degree Celsius है, समझ रहे हो। जो AgNO3 एक्वस सॉल्यूशन है, इसी का जो बॉइलिंग पॉइंट है टी बी, वो है x डिग्री सेल्सियस, और इसी वैल्यू ऑफ x को निकालना है आपको। टू दिस सॉल्यूशन ए, अच्छा इस सॉल्यूशन को ए नाम दे दिया है, an equal volume of 0.1 molar aqueous barium chloride solution is added to make a new solution B. इसी के अंदर जब हमने BaCl2 1.1 मोलल इक्वल वॉल्यूम का डाला तो हमें एक नया सॉल्यूशन B मिलता है। The difference in the boiling point of water in the two solutions A and B is this. Difference in the boiling point of the solution T B A minus T B B Y into ten to the power minus two है, और यही Y हमें निकालना है। एज्यूम करना है क्या क्या, एज्यूम वाली चीजें काफी ज्यादा जरूरी होती हैं। Density of the solutions A and B are same as that of water, यानी कि सॉल्यूशन और सॉल्वेंट में कोई फर्क नहीं है, जो सॉल्वेंट है वही सॉल्यूशन है, जो जो सॉल्वेंट का तुम मैटर कंटेंट लेने वाले हो वो सॉल्यूशन का है, और जो सॉल्यूशन का है वही सॉल्वेंट का है, क्योंकि पानी ही सॉल्वेंट है। तो पहले इन लोगों ने एक बीकर लिया, बीकर उसको सॉल्यूशन ए कंसीडर किया, उस सॉल्यूशन ए में क्या है, पानी है, और पानी के ऊपर AgNO3 है। अब क्या किया, एक सॉल्यूशन बी तैयार किया। कैसे तैयार किया कि यही पानी AgNO3 है और उसके ऊपर उतना ही वॉल्यूम 0.1 मोलैलिटी BaCl2, BaCl2 डाल दिया, तो ये हमारा सॉल्यूशन बी बन गया। अब कह रहा है इन दोनों के टेम्परेचर डिफरेंस के बारे में बात करो, और जो ये टेम्परेचर है ना बॉइलिंग पॉइंट AgNO3 का, इसका भी बात करो, इसको भी हमको निकाल कर दिखाओ। And the soluble salts dissociate completely.
हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन माना गया है, तो AgNO3 को अगर हम तोड़कर लिखें तो Ag plus plus NO3 minus आ गया। यहां से हमको समझ में आ गया कि I is equal to N is equal to two है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए वेंट ऑफ फैक्टर की वैल्यू वही होती है जो N की वैल्यू होती है। मोलर एलिवेशन कांस्टेंट Kb का दिया है और boiling point of pure water 100 degree Celsius consider करने को कहा है। सबसे पहले इसकी बात कर लें AgNO3 के लिए, तो delta TB is equal to KB into M और इंटू आई जरूर लेंगे क्योंकि 100% डिसोसिएटेड है। Kb की वैल्यू हमें क्या दी गई है पानी के लिए 0.5 दी है बेटा, ये देखो यहाँ पर 0.5 दी है। मोलैलिटी कितनी दी हुई है, 0.1 दी हुई है। आई कितना दिया हुआ है बेटा, I इक्वल टू टू आ गया। Point five into two one, one into point one point one. Delta T B का मतलब होता है T B minus T naught B, ये सॉल्यूशन का होता है और ये वाटर का होता है जो कि है 100 डिग्री सेल्सियस। तो T B is equal to आ गया 100.1 डिग्री सेल्सियस। ये हमारा आंसर है। ये हमसे यही पूछा था the value of x is, तो 100.1 डिग्री सेल्सियस। तो देखो कितना बड़ा एडवांस 2021 का ये सवाल है, पहली बात तो। और आप ये देखो कितना बड़ा पैराग्राफ दिया गया है। स्टेम क्वेश्चन मींस आपसे एक क्वेश्चन पे दो या तीन चीजें पूछी जा रही हैं। आप कितना डर रहे हो, कितना भयभीत हो रहे हो, लेकिन पूछ क्या रहा है, कुछ भी नहीं, लिटरली ना के बराबर चीजों को पूछा जा रहा है। ठीक है, अब दूसरी बात सुनो, हमसे कह रहा था वैल्यू ऑफ वाई, तो difference in the boiling point निकालना है। तो बेटा हुआ क्या था, आफ्टर मिक्सिंग की अगर मैं बात करूं, इक्वल अमाउंट डाला गया था ना, आफ्टर मिक्सिंग AgNO3 जब टूट रहा है तो Ag plus plus NO3 minus में टूट रहा है, हाँ कि ना, हाँ कि ना। और हेलो, सॉरी यार एक कॉल आ गया था जरूरी। हाँ, तो मैं कह रहा था कि after mixing AgNO3, after mixing AgNO3 and BaCl2, तो BaCl2 को जब डालें तो ये Ba2 plus plus two Cl minus में टूटेगा। देखो 0.1 मोलैलिटी इनका ओरिजिनल था, और चूंकि density of solution is equal to density of water है, यानी कि सॉल्वेंट, यानी कि molarity is equal to molality है, और जो कंसंट्रेशन है, जो पॉइंट वन था वो फिर आधा हो जाएगा, यानी कि zero point zero five, zero point zero five, तो ये भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव। क्यों? क्योंकि हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन क्वेश्चन में गिवन है। अगर ये भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव है तो ये भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, लेकिन ये zero point zero five into two यानी कि जीरो पॉइंट वन है। तो आपके पास फाइनली कौन कौन से आयंस बच रहे होंगे, इसमें भी देखो एक थोड़ा सा लोचा है। लोचा क्या है कि जब इन दोनों सॉल्यूशंस को तुम मिक्स करोगे, इनके कॉन्सेंट्रेशन तो चलो तुमने लिख लिए, लेकिन यार Ag प्लस और Cl माइनस आपस में प्रेसिपिटेट बना देता है, तो यहां से Ag प्लस को हटाओ और एक Cl माइनस यहां से हटा दो, तो अब बच क्या रहा है तुम्हारे पास बीकर के अंदर रिएक्शन के बाद एक बी ए टू प्लस का कंसंट्रेशन बच रहा है, ठीक है, एक एन ओ थ्री माइनस का कंसंट्रेशन बच रहा है और एक क्लोराइड बन रहा है। भाई एक क्लोराइड तो Ag प्लस के साथ प्रेसिपिटेट बना रहा है, तो उसकी हम बात नहीं करने वाले हैं। तो ये भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, ये भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव है। अब क्लोराइड जीरो पॉइंट वन था लेकिन दो के लिए एक निकल गया तो बचा क्या जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो फाइनल कंसंट्रेशन जीरो पॉइंट वन फाइव आ गया है। ये हमने कहानी इसलिए लिखी क्योंकि दो सॉल्यूशंस को मिक्स किया जा रहा है। इसको मिक्स करने के बाद हम इसका फाइनल कंसंट्रेशन निकाल पा रहे हैं, जो वो delta T B, delta T B is equal to K B into M. अब ये जितनी भी स्लाइड में हमने बात करी है ये न्यू सॉल्यूशन के लिए करी है, वो न्यू सॉल्यूशन बी है, तो यानी कि हम ये बी के लिए बात कर रहे हैं। के बी आपको शायद जीरो पॉइंट फाइव दिया है, जीरो पॉइंट फाइव, और इसका अगर हम मोलर कंसंट्रेशन निकालें तो वो जीरो पॉइंट वन फाइव है, molarity is equal to molarity है। यहां पे अब आपको एक चीज बड़े ध्यान से समझनी है और सोचनी है। यहां पर आप जो डेल्टा टीबी निकालोगे उसका आप क्या यूज करोगे? अरे सर यूज क्या करना है, वैल्यू ऑफ वाई पूछी है। वाई क्या थी? Delta TB A minus delta TB B, sorry TB A minus TB B, okay. तो पहले डेल्टा टीबी बी निकाल लेते हैं। अब डेल्टा टीबी बी के लिए क्या करेंगे, zero point five multiply by zero point one five कर दिया, इसका आंसर आ रहा है point zero seven five degree Celsius. अब ये होता है TB minus T naught B के, ये होता है तुम्हारा हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पानी के लिए, सॉरी सॉरी सॉरी, ये ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो T B of B is 100.075 degree Celsius और T B A is 100.1 degree Celsius. और वाई क्या है? T B B minus T B A, ठीक है। तो 100.1 माइनस 100.075। अरे यार डिफरेंस चाहिए, मॉड में आएगा, आंसर पॉजिटिव ही आएगा। तो ये कितना आ रहा है? 0.0075 माइनस 0.1, कितना आया यार ये? 100.1 माइनस 100। अरे यार जल्दबाजी में कभी कभार दिक्कत हो जाती है, हैं? 0.025। अब सुनो, वैल्यू ऑफ वाई देखो 0.025 आया है, यानी कि 2.5 point five into ten to the power minus two, तो 0.025 नहीं बल्कि T Y Y Y Y Y this is 2.5। ओ भाई गजब क्वेश्चन था यार ये, है दुनिया हिला दी। जब तक सॉल्यूशंस नहीं बोल रहा था तो नहीं बोल रहा था, जब बोला तो ऐसा बोला, ऐसा बोला, ऐसा बोला कि जीवन में बदाबासी छा गई। आगे बढ़े क्या? बोलो भाई, चीजें क्लियर होती हैं, चीजें समझ में आ रही हैं पक्का? आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए देखते हैं। एडवांस 2019 का ये क्वेश्चन है। चलो, on dissolving 0.5 gram of non volatile non ionic solute, यानी कि वेंट हॉफ फैक्टर कंसीडर करने की जरूरत नहीं है। तो ऑन डिसॉल्विंग 0.5 ग्राम, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा mass of solute, 239 gram of solvent benzene, NG, ये बेंजीन दी हुई है, इसका जो मास है वो है आपका 39 grams. Its vapour pressure decreases from this to this, तो पी नॉट 650 है, पी एस 640 है, P naught A minus P S upon देखते हैं क्या होता है। The depression of freezing point of benzene is, delta T F निकालना है, फॉर्मूला होगा के एफ इंटू एम। आपको molar mass and molar freezing depression constant of benzene are this and this. तो बेटा एक बात ध्यान रखना, सॉल्यूट का मोलर मास हमें नहीं पता, सॉल्यूट का मोलर मास चाहिए, क्यों? क्योंकि मोलैलिटी यहाँ पर रखनी है। के एफ तो तुम्हें दिया हुआ है 5.12, इसमें कोई दम वाली बात नहीं है। जब तुम यहाँ मोलैलिटी का फॉर्मूला लिखोगे जो कि होता है number of moles of solute upon mass of solvent in KG, तो number of moles of solute निकालने के लिए मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट चाहिए। ध्यान रखना ये मॉलिक्यूलर मास ऑफ बेंजीन है, बेंजीन सॉल्वेंट है यहाँ पे। बच्चा जो जोश में 78 रख देगा, कहेगा ये तो ऐसे ही दिया है। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन है 0.5 ग्राम इन 39। तो वेरी डाइल्यूट के लिए ये फॉर्मूला लगता है P naught minus P S upon P naught ना करके पी एस कर दो, और एक्स टू जो लेते हैं उसमें X two upon X one plus X two ना करके आप, आप क्या कर सकते हो, N two, sorry N two upon N one plus N two ना करके N two upon N one कर सकते हो फॉर वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन। तो पहली चीज ये है जो बच्चा दिक्कत में इसमें ले आता है। अच्छा, अब हम क्या करेंगे, 650 माइनस 640 यानी कि 10 हो गया, पी एस यानी कि 640 हो गया, mass of solute 0.5 upon molar mass पता नहीं, मास ऑफ सॉल्वेंट 39 और molecular mass of benzene is 78। ये टू जा से गया तो ten x is equal to ये वन, वन हो जाएगा equal to 640, x equal to 64। ये आ गया तुम्हारा molecular weight of solute 64 grams. अब यहां पर आ जाओ, mass of solute upon molecular mass, sorry mass of solute तो 0.5 है, upon molecular weight of solute into mass of solvent, क्योंकि केजी में चाहिए तो 1000 से मल्टीप्लाई। कैलकुलेशन तो करनी पड़ेगी यार, कैलकुलेटर है मेरे पास। तो आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आंसर आ रहा है 1.02, ये आपका आंसर है। देखा जाए तो क्वेश्चन इजी था, एक जगह से वैल्यू, एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से relative lowering of vapour pressure से वैल्यू आपको निकालनी है जो कि मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट की है, और उसको डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट पे रख देनी है। यहां पर एक लोचा फंसेगा कि बच्चा उसको वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन मान रहा है कि नहीं मान रहा है, क्योंकि 39 ग्राम में सिर्फ 0.5 ग्राम डाला गया। तो वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन मानकर आप काम करेंगे तो चीजें आपको बिल्कुल एक्यूरेट मिल रही होंगी। Otherwise P naught minus P S upon P naught is equal to N two upon N one plus N two करके आप एक तो कैलकुलेशन में फंसोगे और ऊपर से बहुत ज्यादा दिक्कत होगी। So it's better to consider the dilute solution, upon में पी एस रखना, पी नॉट रख दोगे तो गलत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए।
jee advanced 2018 का सवाल है यार। और एक बात और बता दें, जब भी मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट पूछे ना, वही फॉर्मूला रखना, P naught minus P S upon P S, कभी फंसोगे नहीं। अच्छा चलो यहाँ पर देखो 2018 का सवाल है। The plot given below shows PT curves, P pressure है, टी टेम्परेचर है। ओके ओके, तो ये देखा जाए तो कहीं हमारा boiling point, elevation in boiling point वाला कर्व है। ये जो फर्स्ट कर्व है सॉल्वेंट एक्स का है, और जो कर्व 2 है ये solution of NaCl in solvent X का है। ये, ये आपका सॉल्वेंट एक्स का है और ये NaCl in solvent X का है। फिर ये वाला कर्व सॉल्वेंट Y का है और ये NaCl in solvent Y का है। अच्छी बात है। और चूंकि ये तुम्हारा वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है 760 mm ऑफ Hg या 1 ATM, तो ये सारे जो पॉइंट्स होंगे ये उसके रिस्पेक्टिव बॉइलिंग पॉइंट्स होंगे। तो ये जैसे अगर टी नॉट बी है एक्स के लिए तो ये टी बी हो गया, फिर से ये टी नॉट बी वाई के लिए है तो ये टी बी ऑफ वाई हो गया। तो यहाँ से देखो elevation in constant, elevation in boiling point मिल रहा है। अगर डेल्टा टी बी एक्स का चाहिए, देखो जो ग्राफ को देखकर जो तुम सीख पा रहे हो वो देख लो। तो 362 माइनस 360 ये 2 आ गया। फिर 368 डेल्टा टी बी वाई, ये एक्स था ये वाई है। 368 माइनस 367 यानी कि 1 आ गया। अभी तक यही पता कर पाए, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। On addition of equal number of moles of non volatile solute S, non volatile solute S एक डाला डाल, एक डाला जा रहा है। In equal amount of these solvents the elevation of boiling point of solvent X, elevation in boiling point of solvent X is 3 times that of solvent Y. एक अच्छी और एक अच्छी इंफॉर्मेशन है कि delta T B X is equal to 3 times delta T B Y. Solute S is under, under is known to undergo dimerization. Dimerization का मतलब क्या होता है कि वो चीज एसोसिएट हो रही है, और यदि कोई चीज एसोसिएट हो रही है और डाइमर लिखा है, डाइमर मतलब एन की वैल्यू 2 लेकर चलोगे, ठीक है। If the degree of dimerization is 0.7 in solvent Y, Y के लिए डायमराइजेशन की वैल्यू 0.7 है, तो degree of dimerization in solvent X बताइए। और भी कुछ है? नहीं है। तो देखो अगर हम सीधी सीधी बात यहाँ पे सॉल्व करते हैं तो हमें क्या समझ में आ रहा है, डेल्टा टी बी एक्स का फॉर्मूला खोल कर लिखो, I of X is equal to K B of X. K B अलग अलग इसलिए क्योंकि सॉल्वेंट अलग अलग है, एक सॉल्वेंट एक्स है तो एक सॉल्वेंट वाई है, तो के बी की वैल्यू भी अलग अलग होगी, क्योंकि के बी जो एबिलियोस्कोपिक कांस्टेंट होता है या मोलल एलिवेशन कांस्टेंट होता है, ये सॉल्वेंट के लिए ही होता है। अलग सॉल्वेंट मींस अलग value. Into molality is equal to 3 times I of Y into K B of Y into M. Molality बेटा चूंकि सॉल्वेंट सेम है, मोलैलिटी कट गई, मोलैलिटी कट गई, सॉल्वेंट सेम है, सॉरी मास ऑफ सॉल्वेंट ले रहे हैं ना, एक minute, equal amount of these solvents, equal number of moles of solute. हाँ देखो इस, इस पॉइंट से समझ में आ रहा है, on addition of equal number of moles in equal amount of these solvents, भले सॉल्वेंट्स अलग अलग हों लेकिन अमाउंट दोनों का सेम है, तो मोलैलिटी सेम है, तो मोलैलिटी कट गई। अब what is I of X, what is I of Y, what is K B of X and what is K B of Y, ये आपको ढूंढना है। कैसे ढूंढे, कैसे काम किया जाए। तो एक इंफॉर्मेशन हमको यहां से दिख रही है कि, अ, delta T B X equal to 2 है और delta T B Y is equal to 1 है। आप एक बार सोच कर वीडियो पॉज करके देखो कि क्या आप इस, इस इंफॉर्मेशन से कुछ निचोड़ सकते हो क्या है? बिल्कुल निचोड़ सकते हैं सर। अगर हम सीधी सीधी बात मानकर चलें तो delta T B X upon delta T B Y is equal to K B X into molality upon K B Y into molality. चूंकि हम ये डिस्कस करके आ रहे हैं कि इक्वल अमाउंट है सॉल्यूट सॉल्वेंट का, ये कट गया। सॉल्वेंट अलग है, इस बात पे कंफ्यूज ना होना, सॉल्वेंट अलग है लेकिन अमाउंट सेम है, इसलिए मोलैलिटी इक्वल है, इसलिए के बी डिफरेंट है। तो ये 2 और 1 है, तो 2 अपॉन 1 आ गया K B X upon K B Y. और कुछ जुगाड़बाजी कर सकते हैं, आई एक्स की वैल्यू कहीं से निकाल दें तो बहुत बढ़िया जुगाड़ हो जाएगा बच्चों, या आई वाई की वैल्यू अगर निकल जाए तो, क्योंकि एक्स की तो चाहिए ही। तो देखो वाई के लिए जो डायमराइजेशन की वैल्यू दी हुई है पॉइंट सेवन दी हुई है, तो alpha is equal to one minus I upon one minus one by N, ये एसोसिएशन के लिए फॉर्मूला होता है। अभी जैसे डिसोसिएशन के लिए शॉर्ट ट्रिक बताई ना, I minus one upon N minus one, वैसे एसोसिएशन के लिए होती है one minus I upon one minus one by N. N होता है अगर डाइमराइजेशन है तो टू लेंगे, ट्राइमराइजेशन है तो थ्री लेंगे। अब इस अल्फा की वैल्यू इस क्वेश्चन में पॉइंट सेवन है, ये one minus one by two आ जाएगा, यानी कि हाफ बचा, तो zero point seven is equal to two minus two I Y, तो two I Y is equal to two minus zero point seven यानी कि one point three. Therefore I of Y is equal to one point three upon two यानी कि पॉइंट सिक्स सेवन फाइव, ठीक है, पॉइंट सिक्स, अरे पॉइंट सिक्स फाइव यार, सॉरी पॉइंट सिक्स फाइव, हाँ ठीक है। अब यहाँ पे सारी वैल्यूज पता चल गई हैं, आई एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। देखो K B X upon K B Y, या उसको टू लिख दें या वन अपॉन टू, तो थ्री इंटू आई वाई कितना है zero point six five upon two, इसे कैलकुलेट करो, थ्री, एक मिनट रुकना भाई, three into point six five divided by two, point nine seven five, ये आंसर होगा। ठीक है, बेहतरीन क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, मेरे तरफ से इसको फुल टू सपोर्ट है, क्योंकि इन्होंने काफ़ी बेहतरीन चयन किया है इस क्वेश्चन को ढूँढने के लिए। ठीक है, बताओ कोई दिक्कत है यहाँ तक? डिग्री ऑफ डाइमराइजेशन निकालना है। अबे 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 रुक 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 रुक, इससे पहले कि तुम कमेंट में कुछ लिखो मैं पहले बता दूं, ये आई ऑफ एक्स निकाल लिया, sorry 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 sorry, alpha of X निकालना है, डिग्री ऑफ डाइमराइजेशन है वन, फिर से यहाँ पे one minus one minus I X upon one minus one by two, फिर alpha X is equal to two minus two I X, two minus two multiply by zero point nine seven five. अरे देवा रे देवा, को टू से मल्टीप्लाई करो वन पॉइंट नाइन फाइव आएगा, two minus one point nine five zero point zero five. ओ भाई ये आंसर है डिग्री ऑफ डाइमराइजेशन, यानी कि अल्फा की बात कर रहा था।
एक बार फिर से समझो क्या हुआ। हमको ये प्लॉट दिए थे, प्लॉट हमने जो जो कह रहा था वो हमने लेबल कर लिया। लेबल करने के बाद समझ में आया कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर को कट कर रहा है, यानी कि इसके रिस्पेक्टिव जो ये वो लिखे हैं टेम्परेचर, ये इसके बॉइलिंग पॉइंट्स हैं। सॉल्वेंट का है तो टी नॉट बी है, सॉल्यूशन का है तो टी बी है। ये एक सॉल्वेंट एक्स के लिए बात कर रहा है, ये एक सॉल्वेंट वाई के लिए बात कर रहा है, तो दोनों के डेल्टा टी बी एक्स और डेल्टा टी बी वाई निकाल लिए ग्राफ से। यहां पर एक बात लिखी थी कि equal amount of solute is taken in the equal amount of their solvents, यानी कि मोलैलिटी सेम है। मोलैलिटी सेम है तो जब दोनों का रेशियो निकाला तो K B X upon K B Y भी टू इज टू वन आ गया। अब यहां पर अल्फा ऑफ, मतलब अल्फा जो होता है degree of dimerization, degree of association भी कह सकते हैं इसको, वो पॉइंट सेवन दिया है वाई कंपोनेंट के लिए। एक्स के लिए डिग्री ऑफ डायमराइजेशन पूछ रहा है, तो एक्स के लिए जब अल्फा निकालना होगा तो one minus I upon one minus one by N करेंगे। अब जो एन होता है वो ये बताता है कि कितने मॉलिक्यूल्स आपस में डाइमर मतलब एसोसिएट हो रहे हैं। डाइमर मतलब दो हो रहे हैं, ट्राइमर मतलब तीन हो रहे हैं, टेट्रामर मतलब चार हो रहे हैं। तो चूंकि डाइमराइजेशन है तो एन की वैल्यू टू होगी, इसलिए टू रख दी। लेकिन आई एक्स नहीं मालूम, कोई बात नहीं, क्वेश्चन में ढूंढा तो पता चला कि delta T B X is equal to three times delta T B Y दिया है। तो जो जो वैल्यू यहां पर थी वो हमने लिख दी, मतलब फॉर्मूले को एक्सपेंड किया। I K B M is equal to I K B M three times था तो थ्री तो लिखेंगे ही। मोलैलिटी मोलैलिटी फिर से कट गई। अब K B X upon K B Y का रेशियो यहां पर आ गया, और, और क्या था, पॉइंट सिक्स फाइव कैसे आया, तो पॉइंट सिक्स फाइव यहां से आया। ये वाई के लिए अल्फा का वैल्यू दिया है क्वेश्चन में पॉइंट सेवन, तो one minus I Y upon one minus one by two, इससे आई वाई की वैल्यू पॉइंट सिक्स फाइव आ गई। इसको पुट किया तो आई एक्स आ गया। मुझे लगा यही आंसर है, लेकिन फिर बाद में ध्यान दिया कि अल्फा पूछा है, आई नहीं पूछा है, वेंट ऑफ फैक्टर नहीं पूछा है, हमें अल्फा निकालना है। तो फिर अल्फा की वो निका, वो लगाई एसोसिएशन वाला formula, one minus I upon one minus one by N, फॉर्मूले में रखा, आंसर जीरो पॉइंट जीरो फाइव आ गया। तो ये था बेटा सॉल्यूशन से साक्षात बेहतरीन क्वेश्चन। मजा आया कि नहीं? तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। jee advanced 2022 का ये सवाल है, लेकिन ये सवाल अब आपका surface chemistry का है। More than one correct option है बेटा यहाँ पर, और जब आप ऑप्शन पढ़ोगे तो आपको केमिसॉर्प्शन और फिजियोसॉर्प्शन पे इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तो आइए कुछ इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस देख लें। फिजियोसॉर्प्शन का मतलब फिजिकल एड्सॉर्प्शन, केमिसॉर्प्शन का मतलब केमिकल एड्सॉर्प्शन। एड्सॉर्प्शन एक सरफेस फिनोमिना होता है जब एड्सॉर्बेट एड्सॉर्बेंट के ऊपर आकर चिपकता है। It arises due to weak van der Waals forces of attraction, जो कि फिजिसॉर्प्शन है। केमिसॉर्प्शन मतलब केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है।
लिखा भी है। और जब केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, जब दो चीजें आपस में मिलती हैं तो, तो हीट एनर्जी रिलीज होती है, यानी कि एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। तो कोई तुमसे ये कहे कि केमिसॉर्प्शन इज एंडोथर्मिक, तो नहीं। क्यों? क्योंकि जब भी केमिकल बॉन्ड बनेगा एनर्जी रिलीज होगी, तो ये एक्सोथर्मिक होगा। ये हाईली स्पेसिफिक इन नेचर है, यानी कि जब एड्सॉर्बेट के पार्टिकल एड्सॉर्बेंट पर आते हैं तो वो आराम से चयन करते हैं, चूजिंग करते हैं कि यार हम उसके ऊपर तो जाएँगे लेकिन उसके ऊपर नहीं जाएँगे, क्योंकि उससे हमारी बनती है और उससे हमारी नहीं बनती है, हम उससे आसानी से रिएक्ट कर पाएँगे और उससे नहीं कर पाएँगे। तो काफी चूजी टाइप के होते हैं, इसलिए इट इज हाईली स्पेसिफिक, लेकिन ये कोई स्पेसिफिक नहीं है। ये रिवर्सिबल है, ये इरिवर्सिबल है। इसके लिए चूँकि केमिकल बॉन्ड फॉर्मेशन चाहिए तो एक्टिवेशन एनर्जी तो चाहिए ही होगी, लेकिन इसके लिए कोई एक्टिवेशन एनर्जी नहीं चाहिए। It depends upon the nature of the gas, it also depends upon the nature of the gas, लेकिन फिर यहाँ पर लिक्विफैक्शन फैक्टर एक बार देख लेना। ये है enthalpy of adsorption is very low, क्योंकि जब कोई चीज आपस में चिपक रही है, जैसे physical adsorption is because of the weak van der Waals forces of attraction, तो भाई जब वो चिपकेंगे तो एनर्जी कम रिलीज होगी, लेकिन जब केमिकल, अ, बॉन्ड बनता है तो एनर्जी ज्यादा रिलीज होती है। साथ में ये लिखा है ना कि ये फिजिसॉर्प्शन रिवर्सिबल है, क्योंकि अगर हम बात करें तो it occurs at very low temperature, और टेम्परेचर को अगर तुमने बढ़ा दिया तो रिएक्शन रिवर्स हो जाएगी, यानी कि एड्सॉर्बेट एड्सॉर्बेंट से अलग होते जाएँगे। तो अब एक बार आपको जिस्ट दे दिया है, अब आपके लिए थोड़ा सा आसान रहेगा इसको मार्क करना। Chemisorption results in a unimolecular layer. अच्छा ये चीज यहाँ पे नहीं लिखी थी तो मैं बता दूँ कि केमिसॉर्प्शन यूनिमोलिकुलर होता है और ये मल्टी मॉलिक्यूलर होता है, तो ये सही है, इट फॉर्म्स यूनिमोलिकुलर लेयर। इसके पीछे भी एक रीजन रहता है, वो रीजन ये रहता है कि प्रिफरेंशियल एड्सॉर्प्शन रहता है। क्या रहता है? प्रीफरेंशियल एड्सॉर्प्शन। ये क्या बला होती है? ये जब आप चैप्टर पढ़े होगे तो आपने अच्छे से सीखा होगा। दो या दो से ज्यादा अगर आयंस हैं तो हम लोग उसी आयन को चिपकवाते हैं जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा प्रिफर्ड हो रहा होता है। और फर्दर डिटेल्स चैप्टर का पूरा शॉर्ट देखो। The enthalpy change during physisorption is in the range of 100 to 140 kilojoule. ये बात गलत है। Chemisorption is an endothermic, अभी बता कर आए, it's an exothermic. Lowering the temperature, हाँ लो टेम्परेचर पे फिजिसॉर्प्शन होता है, ये बात तो सही है। तो ए और डी इसका आंसर है। jee advanced 2023 का लास्ट सवाल है। अच्छा तुम लोग ऐसा करना, अगर मान लो surface chemistry बेटा अभी तक नहीं पढ़ी है तो ऐसा करो, अ, surface chemistry एक बार एनसीईआरटी में जितना दिया उसका रीडिंग कर लो, ज्यादा ना चक्रों में पढ़ो, ठीक है। एक मात्र एक रीडिंग तो ले सकते हो ना, वो ले लेना, and that is more than enough.
लायोफिलिक और लायोफोबिक दो तरीके के कोलाइड्स होते हैं। Lyophilic colloids disperse phase dispersion medium दोनों चीजें आपस में सिंपल मेथड से मिला दोगे मिल जाएगा। लायोफोबिक कोलाइड्स इतनी आसानी से नहीं मिलते हैं, उनके लिए एक स्पेशल मेथड्स हम लोगों को एम्प्लॉय करने पड़ते हैं। तो कह रहा है lyophobic colloids are not formed by simple mixing disperse phase and dispersion medium, ये बात सच कह रहा है। इमल्शंस क्या होते हैं? देखो जब डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम दोनों ही लिक्विड हो तो इमल्शन बनते हैं, जहां पर यही बात लिखी है, यानी कि ये बात भी सही है। मिसिल यानी कि एसोसिएटेड कोलाइड्स की बात कर रहा है। मिसिल तभी बनता है जब एक पर्टिकुलर कंसंट्रेशन, जिसको हम क्रिटिकल माइसिल कंसंट्रेशन यानी कि सीएमसी कहते हैं, और above some temperature called Krafft temperature, जब ये सप्लाई करते हैं तभी मिसिल बनता है। लेकिन ये कह रहा है at any temperature at any solvent, ये बात गलत है। Tyndall effect can be observed from a colloidal solution, ये बात सही है। With dispersed phase having the same refractive index as that of dispersion medium, नहीं सेम नहीं बल्कि लार्ज डिफरेंस होना चाहिए, क्योंकि लार्ज डिफरेंस होगा तभी तो बेटा डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होगी, और जब डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट होगी तभी टिंडल इफेक्ट दिखाई देगा, अदरवाइज नहीं दिखाई देगा। ये बात तो आपने फिजिक्स में भी पढ़ी होगी। तो करेक्ट स्टेटमेंट्स की बात करें तो वो 1 और 2 है, यानी कि करेक्ट ऑप्शन ए है। इसी के साथ बच्चों मैं आपसे इजाजत चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार देने के लिए और लेक्चर्स को बहुत बेहतरीन तरीके से समझने के लिए। आई होप, मैं आशा करता हूं कि आपका अब तक का सफर बेहतरीन चल रहा होगा। नेक्स्ट चैप्टर पे मिलते हैं। Till then stay motivated and keep studying.